हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और मेरी क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम imtyaz ahmed की बिहार एक परिचय का ऑब्जेक्टिव प्रश्न को डिस्कस करेंगे। आज का चैप्टर है बिहार में स्वतंत्रता संघर्ष। बिहार में स्वतंत्रता संघर्ष के अंतर्गत चंपारण सत्याग्रह। तो चलिए शुरू करते हैं। चंपारण सत्याग्रह। पहला सवाल है, चंपारण में तीन कठिया पद्धति के अंतर्गत लंबी अवधि तक नील उपजाना पड़ता था। वह अवधि होती थी 20, 25 या 30 वर्ष। 20, 25 या 30 वर्ष की अवधि होती थी। दूसरा सवाल है, हिंदू पैट्रियट के किस संपादक ने नील पीड़ित किसानों का पक्ष लिया था? हरिश्चंद्र मुखर्जी। हरिश्चंद्र मुखर्जी ने नील पीड़ित किसानों का पक्ष लिया था। बिहार में कब नील रैयतों का विद्रोह हुआ? 1907 से 1908। साठी कोठी, परसा, मलहिया बेतिया और कुंदिया के रैयतों ने शेख गुलाम और शीतल राज के नेतृत्व में नील उपजाना बंद कर दिया। नील उत्पादन के विरोध करने पर शीतल राय और राधुमल को गिरफ्तार कर लिया। 26 अक्टूबर 1908 को 26 अक्टूबर 1908 को नील उत्पादन के विरोध करने पर शीतल राय और राधुमल को गिरफ्तार किया गया। किस ब्रिटिश अधिकारी ने अपनी जांच रिपोर्ट रैयतों के पक्ष में दी? W R Gourlay. Lieutenant governor Edward Baker ने पटना नीलहों का सम्मेलन बुलाया 1909 से 1910। 3 अप्रैल 1915 को बिहार प्रांतीय सम्मेलन के सातवें अधिवेशन में कहा अध्यक्ष पद से भाषण देते हुए नील प्लांटरों और रैयतों के मध्य विषम संबंधों का उल्लेख किया। छपरा। किस समाचार पत्र ने चंपारण की दुर्दशा पर निबंध प्रकाशित किया? हिंद केसरी, अमृत बाजार पत्रिका, भारत माता। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। Option D right answer. Abhyuday Hitvarta तथा मिथिला मिहिर ने भी रैयतों की दुर्दशा का जिक्र किया।
किस समाचार पत्र ने चंपारण में नीलहों द्वारा रैयतों के अत्याचार पर लगातार निबंध प्रकाशित किया? प्रताप। नीलहों के अत्याचारों से संबंधित कौन सा बात सत्य है? प्रार्थना पुस्तिका में नीलहों के अत्याचार का उल्लेख है। बिहार के संपादक श्री महेश्वर प्रसाद ने नीलहे साहब और रैयत शीर्षक से निबंध लिखा। स्टेटमैन श्री ब्लैक शिप का निबंध। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी बात सत्य है। Option D right answer. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पटना विश्वविद्यालय विधेयक और चंपारण के नीलहों और रैयतों के संबंध में प्रस्ताव पेश किया गया और गांधी जी को श्री कृष्ण श्री शुक्ल ने चंपारण आने का आमंत्रित दिया? ऑप्शन ए लखनऊ अधिवेशन 1916 में। लखनऊ अधिवेशन कांग्रेस का इकतीसवां अधिवेशन था। श्री जे बी कृपलानी चंपारण आंदोलन के समय किस कॉलेज के अध्यापक थे? भूमिहार ब्राह्मण कॉलेज मुजफ्फरपुर के अध्यापक थे। चंपारण आंदोलन के दौरान के कॉलेज से बर्खास्त कर दिया था। चंपारण आंदोलन के दौरान कॉलेज से बर्खास्त कर दिया गया था। मोतिहारी के मजिस्ट्रेट ने भारतीय दंड संहिता के किस धारा के अंतर्गत अभियोग चलाने की सूचना दी? धारा 108 के अंतर्गत। भारत में पहली बार गांधी जी किस दिन जेल जाने को तैयार हो रहे थे? 18 अप्रैल 1917। 18 अप्रैल 1917 गांधी जी जेल जाने को तैयार हो रहे थे। इसी दिन संपूर्ण भारतवर्ष को सत्याग्रह का पहला पाठ गांधी जी से मिला और उन्होंने सविनय अवज्ञा का प्रयोग किया। चंपारण आंदोलन के दौरान जेल जाने की स्थिति में आंदोलन का नेतृत्व किन्हें करना था? मजरुल हक एवं ब्रज किशोर प्रसाद। निम्न में से कौन सा अंग्रेज चंपारण आंदोलन और गांधी जी का समर्थक था? C F Andrews. C F Andrews Champaran आंदोलन और गांधी जी का समर्थक था।
महात्मा गांधी राजकुमार शुक्ल के गांव मुरली भरहवा कब पहुंचे? 27 अप्रैल 1917। कौन सी रिपोर्ट रैयतों के तीन रुपये प्रति बीघा के अतिरिक्त वसूली के विरोध में आंदोलन के परिणाम स्वरूप तैयार की गई? Lewis report. निम्न में से किसने प्लांटरों के समर्थन में चंपारण आंदोलन के दौरान रिपोर्ट तैयार किया? जे ए स्वीनी ने तैयार किया। यह रिपोर्ट 2 जुलाई 1917 को जिला मजिस्ट्रेट में भेजा गया। यह रिपोर्ट 2 जुलाई 1917 को जिला मजिस्ट्रेट को भेजा गया। किस समाचार दैनिक में चंपारण आंदोलन के मध्य यह प्रकाशित हुआ? मेरी आशा के अनुरूप चंपारण में गांधी जी के काम में स्थानीय गोरे नीलहे साहबों ने बाधा डालना शुरू कर दिया। भारत मित्र भारत मित्र समाचार दैनिक में 13 मई 1917 को यह प्रकाशित हुआ। गांधी जी ने 28 मई 1917 को श्री इरविन को लिखे पत्र में किसका नाम लेकर उसके शोषण का जिक्र किया था? हीरामन हीरामन लोहार का शोषण का जिक्र किया था। निम्न में से कौन सा चंपारण आंदोलन से संबंधित है? बाबू शिवनंदन राय। बाबू शिवनंदन राय चंपारण आंदोलन से संबंधित हैं। अंग्रेजों द्वारा जब्त चंपारण की प्रजा पर अत्याचार पुस्तिका किसके द्वारा लिखी गई? पीर मोहम्मद द्वारा। पीर मोहम्मद द्वारा पुस्तिका लिखी गई चंपारण की प्रजा पर अत्याचार। पीर मोहम्मद कानपुर के प्रताप के लिए निबंध लिखते थे। चंपारण में कृषि की स्थिति की जांच के नियुक्ति जांच समिति के अध्यक्ष थे F J Sly. F J Sly. Gandhi ji इसके सदस्य थे। जांच समिति की पहली बैठक 17 जुलाई 1917 को हुई। बिहार सरकार द्वारा जांच समिति की सभी अनुशंसाएं स्वीकार करने के बाद इसका अधिसूचना प्रकाशित किया 18 अक्टूबर 1917 में।
गांधी जी को चंपारण आंदोलन के दौरान बिहार छात्र सम्मेलन के कहाँ के अधिवेशन के लिए अध्यक्ष मनोनीत किया गया था? भागलपुर। 15 अक्टूबर 1917 को यह अधिवेशन हुआ। चंपारण कृषि विधेयक को विधान परिषद में कब प्रस्तुत किया गया? 29 नवंबर 1917 में यह प्रस्तुत किया गया। 20 फरवरी 1918 को विधेयक सरकारी गजट में पुनः प्रकाशित किया गया। 4 मार्च मार्च चार चार मार्च 1918 को परिषद के सम्मुख विचार अर्थ प्रस्तुत किया गया। 4 मार्च 1918 को परिषद के सम्मुख विचार अर्थ प्रस्तुत किया गया। चंपारण कृषि कानून की विशेषताएं थी। चंपारण कृषि कानून की विशेषताएं थी तीन कठिया की समाप्ति, सर हरबेसी में तुरकौलिया में 20 प्रतिशत और अन्य में 26 प्रतिशत की कमी, रैयत को नील उपजाने के दायित्व से मुक्ति। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी विशेषताएं थी। Option D right answer. मुकदमेबाजी रोकने की व्यवस्था भी थी। गांधी जी ने किस गांव में 14 नवंबर 1917 को पहला स्कूल स्थापित किया था? बड़हरवा लखन सेन गांव। 20 नवंबर 1917 को भीतरवाह में गांधी जी ने दूसरा स्कूल खोला। चंपारण आंदोलन 1917 था। चंपारण आंदोलन 1917 था किसान आंदोलन। नील किसानों का आंदोलन था चंपारण आंदोलन। तीन कठिया प्रथा संबंधित है चंपारण आंदोलन से। चंपारण आंदोलन से तीन कठिया प्रथा संबंधित है। अंग्रेज बागान मालिकों ने किसानों से एक अनुबंध 19वीं सदी में शुरुआत में ही करा लिया था, जिसके अंतर्गत किसानों को अपनी जमीन के प्रति बीघे पर तीन कट्ठे नील की खेती करना अनिवार्य था। इसे तीन कठिया प्रथा कहते हैं। चंपारण आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? चंपारण आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी चंपारण किसके बुलावे पर गए थे? राजकुमार शुक्ल। राजकुमार शुक्ल के बुलावे पर महात्मा गांधी चंपारण गए थे।
महात्मा गांधी की पहली बार बिहार में आगमन हुआ। महात्मा गांधी की पहली बार बिहार में आगमन हुआ 1917 में। 10 अप्रैल 1917 को राजकुमार शुक्ल के साथ गांधी जी पटना पहुंचे। तीन कठिया प्रथा सर्वाधिक प्रचलित थी। तीन कठिया प्रथा सर्वाधिक प्रचलित थी चंपारण में। चंपारण आंदोलन के समय बिहार का उपराज्यपाल था एडवर्ड अल्बर्ट गेट। चंपारण के नील किसानों के मामलों से संबंधित जांच समिति ने सरकार को सर्वसम्मत प्रतिवेदन पेश किया 4 अक्टूबर 1917 को। चंपारण आंदोलन के परिणाम के संबंध में कौन सी बातें सत्य है? तीन कठिया प्रथा का अंत। तीन कठिया प्रथा का अंत। सभी रैयतों के लगान घटा दिए गए। बागान मालिक द्वारा वसूल किए अवैध नगद रुपयों में 25 प्रतिशत वापस किया गया। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी बातें सत्य है। Option D right answer. Champaran आंदोलन की समाप्ति के उपरांत गांधी जी ने किसे अपने मोतिहारी के कार्यकाल का कार्यभार सौंपकर वापस लौट गए? जनकधारी प्रसाद। भारत में महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम किस आंदोलन में भाग लिया? चंपारण आंदोलन। भारत में महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम चंपारण आंदोलन में भाग लिया। गांधी जी ने सर्वप्रथम किस आंदोलन, किस किसान आंदोलन में भाग लिया? चंपारण। गांधी जी ने सर्वप्रथम चंपारण किसान आंदोलन में भाग लिया। बिहार के किस नेता ने महात्मा गांधी के साथ किसान आंदोलन का नेतृत्व किया? राजकुमार शुक्ल ने। चंपारण आंदोलन में कौन संबंधित नहीं है? अनु जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण चंपारण आंदोलन से संबंधित नहीं है। गांधी जी ने किस जिले के किसानों का दुख दूर करने के लिए सत्याग्रह किया था? चंपारण जिले के। चंपारण जिले के किसानों का दुख दूर करने के लिए सत्याग्रह किया था। चंपारण प्रसिद्ध है एक आंदोलन के कारण जिसका संबंध था महात्मा गांधी से।
चंपारण सत्याग्रह के दौरान गांधी जी पर मुकदमा चलाया गया मोतिहारी में। गांधी जी का चंपारण आंदोलन किस लिए था? नील की खेती करने वालों की समस्या समाधान के लिए। गांधी जी द्वारा चलाए गए सफल सत्याग्रह के साथ कौन सा स्थान जुड़ा हुआ है? चंपारण। महात्मा गांधी द्वारा चंपारण सत्याग्रह प्रारंभ हुआ 1917 में। गांधी जी ने भारतीय राजनीतिक में प्रवेश किया चंपारण आंदोलन से। चंपारण में गांधी जी को आमंत्रण किसने किया? राजकुमार शुक्ल ने। किसने यूरोपियन यूरोपियन नील बागान मालिकों द्वारा किसानों के शोषण की तरफ गांधी जी का ध्यान आकर्षित किया? राजकुमार शुक्ल ने। बिहार के कौन से स्थान में गांधी जी ने अपना प्रथम सत्याग्रह किया था? चंपारण। चंपारण में गांधी जी ने अपना प्रथम सत्याग्रह किया था। निम्न में से कौन सा भारत में गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह आंदोलन था जिसमें उन्होंने सविनय अवज्ञा का प्रयोग किया? चंपारण। चंपारण आंदोलन मुख्यतः किसके विरोध में था? चंपारण आंदोलन मुख्यतः किसके विरोध में था? नकदी फसल। नकदी फसल के विरोध में था। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। क्लास अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, thank you.